नमस्कार, आप देख रहे हैं गंगा प्राइम, आपके साथ मैं हूँ दीपिका यादव। देश भर में ठंड का सितम लोगों को सता रहा है, सर्दी कम होने का नाम नहीं ले रही। पूरे उत्तर प्रदेश में हाथ कपा देने वाली ठंड हो रही है। शीतलहर और कोहरे को देखते हुए यूपी के ज्यादातर जिलों में ये हाल है कि स्कूल की छुट्टियां कर दी गई या फिर स्कूलों के समय में बदलाव किया गया। ठंड का असर यातायात पर भी साफ तौर पर देखा जा रहा है, क्योंकि ट्रेन और फ्लाइट लगातार या तो लेट हो रही हैं या फिर उन्हें रद्द कर दिया जा रहा है, कैंसिल कर दिया जा रहा है। यूपी के कई शहरों में रविवार शाम को भी तापमान 5 डिग्री से भी कम रिकॉर्ड किया गया। ऐसे में सवाल उठता है कि प्रशासन इस हाड़ कपा देने वाली ठंड को लेकर कितना मुस्तैद है। तो उत्तर प्रदेश में रिकॉर्ड तोड़ सर्दी पड़ रही है और कई जिलों में 2 डिग्री तक मिनिमम टेम्परेचर पहुंच चुका है। ठंड से पिछले 4 दिनों में 228 लोगों की मौत भी हो चुकी है। सिर्फ रविवार को अड़सठ, शनिवार को पैंसठ लोगों की जान गई है। भीषण ठंड को लेकर के अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश में रिकॉर्ड तोड़ ठंड इस बार पड़ रही है। कई जिलों में 2 डिग्री से भी कम टेम्परेचर। ठंड से पिछले 4 दिनों से कई लोगों की जान गई है। सिर्फ रविवार को ही अड़सठ लोगों की मौत हुई, शनिवार को पैंसठ लोगों की जान गई है। जिन भी लोगों ने अपनी जान गंवाई है उनको लेकर के किसी न किसी की तो जवाबदेही बनती है, क्योंकि जिस तरीके की व्यवस्था लोगों को मिलनी चाहिए शायद उस तरीके की व्यवस्था नहीं मिल पाई और लगातार मौत के आंकड़े उसमें इजाफा होता जा रहा है। स्कूल की बात करें तो स्कूल की छुट्टियां कर दी गई हैं या फिर स्कूल के टाइमिंग्स में बदलाव किया गया है। कई जिलों में 2 डिग्री टेम्परेचर दर्ज किया गया है। ठंड से पिछले 4 दिनों में 228 लोगों की जान गई।
निगम नाम है मेरा। ठंड बहुत ज़्यादा है। यहाँ आग की कोई चाय से हम लोग पिए इसके काम चला रहे हैं। कोहरा कोहरा भी बहुत ज़्यादा है। फॉग हो रहा है और।
खुर्शीद आलम। ठंड बहुत ज़्यादा है। कोहरा भी है और हाथ सब एकदम गल रहा, मन नहीं कर रहा गाड़ी उड़ी चलाने का। चाय पी रहे तो ठंडी हो जा रही घट से।
सुनील कुमार। ठंड बहुत ज़्यादा है यहाँ पे और हम लोग कोयला कौड़ा ताप रहे हैं ठंडी की वजह से। हम लोग को बहुत परेशानी ठंड से।
और भीषण ठंड को लेकर के अलर्ट जारी कर दिया गया है। 8 राज्यों में यह अलर्ट जारी किया है। आपको बता दें वो 8 राज्य कौन से हैं। दिल्ली, यूपी, पंजाब, हरियाणा में अलर्ट जारी किया गया। साथ ही चंडीगढ़, बिहार और राजस्थान, एमपी में भी ठंड को लेकर के अलर्ट जारी कर दिया गया है। तो ये वो 8 राज्य जहां पर ठंड को लेकर के अलर्ट जारी कर दिया गया है। ऐसे में प्रशासन कितना मुस्तैद है ये देखना होगा। चंडीगढ़, बिहार भीषण ठंड पड़ सकती है, मौसम विभाग का यह अनुमान। 8 राज्यों में भीषण ठंड के चलते अलर्ट जारी किया, किया गया।
दिल्ली में कड़ाके की ठंड का कहर जारी है। मैं इस समय इंडिया गेट के पास मौजूद हूँ और यहाँ पर आप देखिए कुछ भी देखा जाना नामुमकिन सा हो गया है। कोहरे की मोटी चादर छाई हुई है, पूरी सफ़ेद चादर से रास्ता ढक गया है। मैं आपको दिखाऊँ, गाड़ियाँ यहाँ से गुजर रही हैं और बेहद कठिन है लोगों के लिए गाड़ियाँ चलाना। बसेस यहाँ से गुजर रही हैं और लोग भी यहाँ से गुजर रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा ठंड है, ठिठुरन है। ये राजपथ के लिए जो रास्ता जा रहा है उधर भी मैं दिखाना चाहूँगी कि ये देखिए 10 मीटर की दूरी पर देखा जाना भी नामुमकिन सा हो गया है, कुछ भी नहीं दिखाई पड़ रहा है। ऐसे में बहुत ज़्यादा सावधानी की बरतने की ज़रूरत है। तापमान भी 2.8 चला गया है न्यूनतम और इस कदर की ठंड है कि हाथ पाँव ठिठुर रहे हैं और हाथ एकदम चल नहीं रहे हैं। मैं अपने हाथ दिखाना चाहूँगी, देखिए किस कदर से लाल हो गए हैं और एकदम काम नहीं कर रहे हैं यहाँ पर मेरे हाथ। और मैं बता दूं कि इस वजह से प्रदूषण भी बढ़ गया है। जो ठंड है, करीब 400 से ऊपर नई दिल्ली का प्रदूषण का स्तर चल रहा है, जो काफ़ी गंभीर है, क्योंकि हवाओं की जो दिशा होती है, गति होती है, वो धीमी हो जाती है, जिस वजह से प्रदूषण का स्तर बढ़ जाता है। और इस वक्त बेहद ठंड और ठिठुरन से जो है राजधानी दिल्ली के लोग जो है परेशान है, ठंड से मोहाल है ज़िंदगी लोगों की। और ये जो विजिबिलिटी है और ज़्यादा कम हो गई, जिसने दिक्कतें बढ़ा दी हैं। अभी तक के देखिए जो बीता हुआ शनिवार है उसमें काफ़ी ज़्यादा कम तापमान था, लेकिन जो है कोहरा नहीं था। लेकिन आज जो कोहरा है वो बहुत ज़्यादा है, कुछ भी देखा जाना मुमकिन नहीं हो पा रहा है। कैमरा पर्सन दीपक चौधरी के साथ इला काजमी, ABP News, दिल्ली।
तो ठंड काफी ज्यादा है और आठ राज्यों में अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। और इस वक्त तीन संवाददाता हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शैलेश अरोड़ा लखनऊ से हमारे साथ जुड़ चुके हैं, मोहम्मद मोइन प्रयागराज से और नितिन उपाध्याय हमारे साथ आगरा से जुड़ चुके हैं, जो बताएंगे हमें किस तरीके की ठंड फिलहाल वहां पर है। शैलेश, सबसे पहले राजधानी लखनऊ का हाल आप बताएं, क्योंकि बहुत बुरी स्थिति है। ठंड की वजह से कई लोगों ने अपनी जान तक गंवा दी है। सरकार और प्रशासन की क्या कुछ तैयारियां हैं ताकि इस मौत के आंकड़ों में इजाफा ना हो?
दीपिका, देखिए इस समय की अगर बात की जाए तो वक्त है सुबह के नौ बज चुके हैं और जो पारा है इस समय हम हजरतगंज में मौजूद हैं, लगभग साठ डिग्री इस समय टेम्परेचर है। अगर बात करें एक घंटा पहले की आठ बजे की, तो उस समय कई जगह पर सिर्फ पाँच डिग्री टेम्परेचर आज यहाँ पर था सुबह। और जिस तरह से आज गलन हो रही है, भले ही टेम्परेचर पाँच और सात डिग्री हो, लेकिन ऐसा लगता है जैसे माइनस में टेम्परेचर चल रहा है, इतनी गलन है। और लोग जो हैं वो ज़रूरत में जो ज़रूरी काम है उसके लिए घर से निकल रहे हैं, कोई चाय के बहाने अपने आप को राहत दे रहा है, कोई अलाव ताप कर खुद को राहत देने की कोशिश कर रहा है। इस ठंड की वजह से अगर बात की जाए तो प्रदेश भर में कई जगह से मौतों की खबरें आ रही हैं बड़ी संख्या में, और जो पेशेंट्स हैं अस्पतालों में उनकी संख्या में भी इजाफा हुआ है, खासतौर से जो किडनी पेशेंट्स हैं, हार्ट पेशेंट्स हैं, उनकी संख्या में इजाफा हो रहा है। और दूसरी चीज़ अगर बात करें तो सरकार की तरफ से मुख्यमंत्री जो हैं उन्होंने लखनऊ, वाराणसी समेत तमाम जगह पर जहां भी वो जा रहे हैं, जो रैन बसेरे वहाँ का निरीक्षण कर रहे हैं, सारे जिला प्रशासन के अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं कि वो लोग जो है वो व्यवस्था को दुरुस्त रखें कहीं पर, ताकि लोगों की मौत ना हो, लोगों को दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। लेकिन फिलहाल राहत मिलती नज़र नहीं आ रही है। और अगर बात करें तो जो मौसम विभाग है, जो मौसम वैज्ञानिक है, उनका साफ तौर पर कहना है ठंड अभी और बढ़ेगी और कल इकतीस दिसंबर, परसों एक जनवरी का जो दिन होगा उसमें बूंदाबांदी के भी आसार हैं।
शैलेश, ठंड आने वाले दिनों में और भी ज्यादा बढ़ेगी क्योंकि पूरा जनवरी का महीना बचा है शैलेश, लेकिन ऐसे में क्या मॉनिटरिंग टीम रात के समय में बाहर सड़कों पर निकलती नहीं है? क्या उन जरूरतमंदों को उनकी मदद नहीं की जाती? प्रशासन की तरफ से क्या ऐसी कोई व्यवस्था नहीं की गई?
देखिए, दावे तो तमाम हैं और अगर बात लखनऊ की करें तो हालात बाकी शहरों के मुकाबले काफ़ी बेहतर नज़र भी आते हैं, आ, लेकिन जो पर्याप्त ज़रूरतें हैं, जैसे नगर निगम को अलाव के लिए लकड़ी गिराने की ज़रूरत है तो कई जगह पर गिर रही है, लेकिन कई जगह पर लोगों का कहना है कि लकड़ी जो है उसकी पर्याप्त व्यवस्था नहीं की जा रही है, अलाव के लिए लकड़ी नहीं गिराई जा रही कई जगह पर, ऐसा लोगों का कहना है। और हम अपने कैमरा सहयोगी मेहंदी हसन से कहेंगे कि एक तस्वीर दिखाएंगे इस समय कि किस तरह से लोग अपने जो घरों से इस समय निकलना पड़ रहा है तो कोई चाय की चुस्कियों का आनंद लेकर खुद को राहत दे रहा है, आ, कोई अलाव तापने की कोशिश कर रहा है। तो लोग जो हैं दूर आप देख सकते हैं एक ग्रुप हमें नज़र आ रहा है जो अपने बैग्स लेके निकला है, शायद कहीं बाहर निकलने के मूड में, और किस तरह से आ, वो लोग जो है काफ़ी कवर करके खुद को बैठे हैं। यहाँ पर कुछ और लोग हैं जो चाय की चुस्कियों का आनंद ले रहे हैं, उनसे बात करेंगे। एक्सक्यूज़ मी बॉस, एक मिनट अपनी चाय की चुस्कियों के साथ हमसे भी जरा जुड़ने बात कर लें। इधर घूम जाइएगा, इधर इधर बिल्कुल, अरे पकड़े रहिए आप, ट्रे रख दिया, आइए। क्या नाम है आपका? शुभम।
जी सर।
शुभम, ये बताओ सर्दी लगातार बढ़ती जा रही है, लाइफ किस तरह से चेंज हुई है, कोई बदलाव?
बहुत बदलाव है सर। जहाँ पहले गर्मियों में छः बजे उठ जाते थे, उठ के जिम चले जाते थे, अब ठंडियों में जाने की हिम्मत नहीं हो रही है। सुबह बिना चाय के काम चल जाता था, अब चाय ज़रूरी हो गई है। यही सब है सर। इतना सुबह पाँच मिनट में तैयार हो जाते थे, अब आधा आधा घंटा लगता है। पहले जैकेट पहने, स्वेटर पहने, इनर पहने, यही सब सर हैं।
अच्छा, आप स्टूडेंट हैं या जॉब करते हैं, क्या करते हैं?
नहीं सर, मेरा बिजनेस है।
बिजनेस है, ओके। तो बिजनेस पे जाते समय भी मन करता होगा थोड़ी देर और आराम करके निकला
<laughs> रजाई से निकलने का बिल्कुल मन नहीं करता सर। यहाँ आए भी इसीलिए बड़ी मेहनत से, सॉक्स वॉक्स पहन के फुल प्रोटेक्शन के साथ, बहुत हिम्मत चाहिए होती है।
चलिए, आपके साथ में आपके एक मित्र भी दिख रहे हैं, आप भी आगे आइएगा।
जी जी जी।
क्या नाम है आपका?
अनिमेश।
अनिमेश, आप बताइए क्या करते हैं आप?
मैं जॉब करता हूँ।
जॉब करते हैं। तो अनिमेश, ये तो जॉब पे जाने का मन होता है इस समय?
मैं एक्चुअली यहाँ रहता नहीं हूँ, बैंगलोर में रहता हूँ, तो मुझे वहाँ का
अच्छा, बैंगलोर में रहते हैं और वहाँ के बाद यहाँ का टेम्परेचर देख रहे हैं, क्या फ़र्क देख रहे हो?
ज़मीन आसमान का अंतर है।
ओके,
मतलब वहाँ पे मैं दिन के समय हाफ टी शर्ट पहनता हूँ और रात के समय हाफ जैकेट पहन लेता हूँ, तो मेरा काम चल जाता है। लेकिन यहाँ पे मुझे पूरे कपड़े पहनने पड़ रहे हैं। तो
तो यहाँ सर्दी का आलम कह सकते हैं इतना है कि बैंगलोर से शिमला जाने की जगह लखनऊ घूमने निकल आए, हिल स्टेशन का आनंद ले रहे हो लखनऊ में ही।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली एकदम सही बात है ये। कुछ सालों में लग रहा है बर्फ़ वर्फ भी कहीं ना गिर जाए, इतनी ठंडी हो रही है यहाँ पे, तो काफ़ी सोचने वाली बात है। Global warming.
अच्छा, एक चीज़ आपसे बात करना चाहूँगा, आप प्लीज़ आइएगा, आप क्योंकि लखनऊ से ही हैं। जो सरकार की तरफ से दावे किए गए कि जगह जगह अलाव की व्यवस्था के लिए लकड़ी गिराया जाना और ये सब, तो क्या लगता है प्रॉपर वैसे अरेंजमेंट्स नजर आते हैं आप लोग को सड़कों पर?
सर मैं belonging to Gomti Nagar.
Okay.
Sir वहाँ पर तो देखिए काम है, ठीक है ना। वहाँ पर हमारे दो चार विधायकों के भी घर हैं, उनके भी घरों के बाहर जो ब्यूरोक्रेट्स रहते हैं उनके घरों के बाहर भी जो ब्लैंकेट्स दिए जा रहे हैं गरीबों को, या जो फायर के लिए रखा हुआ है, तो वो वहाँ पर तो हमें देखने को मिलता है। <clears throat> वहाँ के जो पढ़े लिखे लोग हैं वो इस चीज़ को कंसर्न लेते हैं इन चीज़ों को कि हाँ, जो जिनके पास अवेलेबिलिटी इस ठंडियों में नहीं है उसको अवेल कराएं, चाहे वो कपड़ों के माध्यम से हो, चाहे वो आग के माध्यम से हो, चाहे वो ब्लैंकेट्स के माध्यम से हो, तो वो इनिशिएटिव लेते हैं और वहाँ दिखता है हमें अपनी साइड गोमती नगर में। बाकी लखनऊ में पूरा तो हमें इतना नहीं आइडिया, बट अपने साइड का गोमती नगर का वहाँ पे है सर, ऐसा नहीं।
तो दीपिका, आपने सुना कि गोमती नगर पॉश कॉलोनी है, वहाँ पर तमाम मंत्री, विधायक, ब्यूरोक्रेट्स रहते हैं, वहाँ पर हालात काफ़ी दुरुस्त है, अलाव भी है, कंबल भी बट रहे हैं, सब है। लेकिन कहीं ना कहीं ज़रूरत है कि ये व्यवस्था जो है सिर्फ कुछ सीमित क्षेत्र में ना रहे, सभी जगह पर बराबर से हो, सभी जगह पर जहाँ लोगों को ज़रूरत है, जो ज़रूरतमंद है, उन तक ये सारी सुविधाएं पहुँचाई जाएँ। फिलहाल इसकी ज़रूरत है दीपिका।
बिल्कुल शैलेश, लौटूंगी शैलेश मैं आपके पास। इस वक्त आगरा का रुख कर लेते हैं, नितिन हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नितिन, आगरा में क्या स्थिति है, क्या हालात हैं, प्रशासन कितना मुस्तैद है आने वाले दिनों के लिए, क्योंकि ठंड लगातार बढ़ती ही जा रही है।
देखिए बिल्कुल दीपिका, सच बताऊं तो सर्दी का सितम वो इतना ज़्यादा है कि एक हाथ में माइक है और दूसरा हाथ मेरी जैकेट में है, क्योंकि बाहर निकालते ही वो गलन और ठिठुरन साफ महसूस हो रही है। ऐसा लग रहा है जैसे पूरी तरीके से आपका जो हैंड है वो जम सा जा रहा है। और इस समय जो टेम्परेचर है आगरा का चार डिग्री सेल्सियस है, तो ऐसे में समझा जा सकता है कि जो आगरा कोई श्रीनगर, शिमला, कुल्लू, मनाली से कम नज़र नहीं आ रहा। और ये गलन ठिठुरन सबसे ज़्यादा महसूस होती है तो गरीब लोगों को, जो गरीब लोग जिनके पास पर्याप्त कपड़े नहीं हैं, या जानवर जो गौशाला के बाहर खड़ा हुआ हूँ, दर्जनों गौवंश की मौत हुई है। तमाम लोग हमारे साथ उनसे बात करते हैं। आप बताइए कितनी ज़्यादा ठंड पड़ रही है, कई लोगों की तो आगरा में जान भी जा चुकी है।
हाँ, बहुत ज़्यादा सर्दी लग रही है कि कोई जेबों से बाहर हाथ नहीं निकल रहे और देहात क्षेत्र में एक से डेढ़ दर्जन लोगों की मौत भी हो चुकी है। और यहाँ इतनी सर्दी है कि जो गौवंश हैं या आदमी हैं, बच्चे हैं छोटे छोटे, ये घरों से बाहर नहीं निकलना चाह रहे हैं, क्योंकि कई लोगों ने तो कई दिनों की छुट्टियां भी अपने ऑफिसों से ले रखी है, क्योंकि वजह ये।
हाँ, बारहवीं तक आगरा में स्कूल हैं, कॉलेज हैं, वो इकतीस यानी कल तक बंद कर दिए गए हैं, नई साल में ही खुलेंगे। तो कुल मिला के प्रशासनिक इस तरह की राहत है। क्या आपको लगता है कि शहर में जब आप घूमते हैं या ग्रामीण इलाकों में तो सरकार के स्तर पर अलाव की व्यवस्था है, लकड़ी है, उपले हैं, कि इस तरह के डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं ताकि उनको उस इस गर्मी से और सर्दी से राहत मिल सके?
देखिए, कहीं कहीं चौराहे पे अलावा रखे गए, लेकिन उनका जो समय वो छः से ग्यारह है, लेकिन वो नौ बजे, साढ़े नौ, दस तक वो लास्ट उठ जाते हैं। लेकिन ऐसा क्यों होता है पता नहीं, क्या ग्यारह बजे के बाद शहर में सर्दी नहीं पड़ती है? सर्दी तो इस समय बहुत चरम सीमा पे है, टेम्परेचर भी बहुत कम है। तो मेरा प्रशासन से यही कहना है कि जो आप ग्यारह बजे तक रखते हो उसको बारह एक बजे तक रखिएगा।
वो भी एक कहा जाए कि ऊँट के मुंह में जीरा है, गैस हीटर जरूर लगाए हैं, लेकिन जब जिस तरीके से ट्रेडिशनल तरीके से जो लकड़ी और तमाम चीज़ें दी जाती थी, ईंधन जो फ्यूल दिए, वो नज़र आ रहा है आपको?
नहीं आ रहा नज़र वो।
कितना कि, कि, आपको लगता है कि ज़रूरत है? कम से थोड़ा संवेदनशील होने की ज़रूरत है प्रशासन को।
ज़रूरत है। बिल्कुल ज़रूरत है प्रशासन को कि लोग बाग सर्दी सर्दी की वजह से मर मर रहे हैं तो प्रशासन को ऐसा कुछ नहीं सोचना चाहिए। गरीब लोग हैं जैसे कि कुछ आग की व्यवस्था होए कुछ चीज़ की व्यवस्था हो ऐसी सोचना चाहिए सरकार को।
तो आप समझ सकते हैं कि वाकई में गलन ठिठुरन ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है, ज़बरदस्त ठंडी पड़ रही है और ऐसे में एक तरफ लोगों की जान जा रही है तो वहीं दूसरी तरफ आगरा में जो गौवंश है उसकी भी बड़ी संख्या में उनकी मौत हो रही है। कुल मिला के कहा जाए जो प्रशासनिक इंतज़ाम है वो अपर्याप्त नज़र आ रहे हैं। बड़े बड़े दावे ज़रूर किए जा रहे हैं, लेकिन आगरा में लगातार मौतें हो रही हैं, अलाव की प्रॉपर व्यवस्था नहीं है। कुछ प्रमुख चौराहों पर ज़रूर नगर निगम की तरफ से गैस हीटर रखे गए हैं, लेकिन जिस तरीके से जो इंतज़ाम प्रॉपर होने चाहिए, बड़े स्तर पर होने चाहिए, शायद वो अधिकारियों को नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि उनके घरों में और उनके ऑफिसों में जो रूम हीटर लगा हुआ है उसकी तपिश से शायद वो लोगों की जो सर्दी बढ़ी हुई है उससे कहीं ना कहीं वो पूरी तरीके से असंवेदनशील नज़र आ रहे हैं। और यही वजह है कि लगातार टेम्परेचर डाउन है, चार डिग्री सेल्सियस बना हुआ है और करीब करीब ढाई सौ पूरे यूपी में मौतों का आंकड़ा पहुंच चुका है। आगरा में करीब एक दर्जन मौत ऐसी हुई है जिस जिसमें छोटे बच्चे हैं या बुजुर्ग हैं जिनको ठंड लगने से मौत हुई है। तो कुल मिला के कहा जाए ज़बरदस्त ठंड आगरा में पड़ रही है, शीतलहर चल रही है। जी।
बिल्कुल नितिन, और लौटेंग लौटूंगी मैं आपके पास। प्रयागराज का रुख कर लेते हैं। मोइन हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मोइन, आपने सुना कि आगरा में तो प्रशासन की जो व्यवस्था है वो पर्याप्त नहीं है, लेकिन प्रयागराज में क्या स्थिति है? क्या वहां पर प्रशासन की तैयारियां कितनी मुस्तैद प्रशासन प्रयागराज में नजर आ रही है?
जी बिल्कुल, अगर प्रयागराज की बात करें तो यहाँ का मौसम पहाड़ों सरीखा हो गया है। बर्फबारी तो नहीं हो रही है, लेकिन दिन भर बर्फीली हवाएं चलती हैं जो लोगों पर कहर बन बनकर टूटती हैं और उनको खूब परेशान करती हैं। यहाँ का मौसम काफ़ी ख़राब हो गया है। पिछले कई दिनों से यहाँ पर धूप नहीं निकली हुई है। अगर पिछले 48 घंटों की हम बात करें तो यहाँ पर तापमान तीन डिग्री से नीचे चला गया था। यानी जो मौसम पहाड़ों का है वो मौसम प्रयागराज का हो गया है। मौसम सुहाना ज़रूर हो गया है, लेकिन ये लोगों को डरा रहा है और डर की वजह से लोग घरों में दुबके रहते हैं और सड़कों पर सन्नाटा पसरा रहता है। इस वक्त हम मौजूद हैं प्रयागराज के बैरहना इलाके में। हम आपको तस्वीरें दिखाना चाहेंगे। आमतौर पर सुबह का वक्त है, आज सोमवार का दिन है, सड़क पर खासी चहल पहल हो जाती है, लेकिन आप तस्वीरों में देख सकती हैं कि सड़क पर सन्नाटा सा पसरा हुआ है। इक्का दुक्का लोग ही निकल रहे हैं बाहर, जिनको बहुत ज़रूरत है, बहुत ज़रूरी काम से निकलना है, वही बाहर निकल रहे हैं। तो एक तरफ बर्फीली हवाएं चल रही हैं और दूसरी तरफ कोहरा दोपहर तक छाया रहता है। इस वक्त भी कोहरे का आलम यह है कि विजिबिलिटी जो है वो 50 मीटर से ज़्यादा कतई नहीं है। यहाँ के जो स्कूल कॉलेज हैं वो 5 जनवरी तक के लिए बंद कर दिए गए हैं। प्रशासन के जो दावे हैं, दावे बहुत बड़े-बड़े हैं, लेकिन ज़्यादातर दावे जो है वो कागज़ों पर हैं और हकीकत में कम नज़र आते हैं। जो अलाव की व्यवस्था है, चाहे रैन बसोरों का इंतज़ाम कहा जाए, वो सारे के सारे कागज़ों पर ज़्यादा नज़र आ रहे हैं और ऊंट के मुंह में ज़ीरा साबित हो रहे हैं। तो साफ तौर पर कहा जा सकता है कि सर्दी के सितम से प्रयागराज के लोग ठिठुर रहे हैं, कांप रहे हैं। हमारे साथ एक सज्जन मौजूद हैं, हम इनसे बात करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। इन्होंने देखिए दो दो टोपियां पहन रखी हैं, एक जैकेट की टोपी पहन रखी है, एक अंदर से टोपी पहन रखी है, इनर पहन रखा है, स्वेटर पहन रखा है, इसके बावजूद ये कांपते हुए दिखाई दे रहे हैं। आप बताइए भाई साहब, क्या नाम है आपका और ठंड कितना परेशान कर रही है आपको?
ठंड बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है सर। यहाँ पे न किसी चौराहे पे ना आग जल रही है, ना कुछ जल रहा है और यहाँ पे ना रैन बसेरे में कोई वो नहीं है, सुनवाई नहीं हो रहा है। यहाँ पे सरकार के उसमें ना कहीं पे अलाव लग रहा है, ना कहीं पे कुछ हो रहा है। यहाँ पे हम लोग ठंड में मर रहे हैं। यहाँ पे हम लोग रात दिन एक कैसे बिता रहे हैं हम लोग, हम ही जान रहे हैं।
अच्छा, किस तरह के एहतियात बरत कर आप बाहर निकलते हैं?
सर यहाँ पे अब क्या करें, मजबूरन पे हम लोग कपड़ा थोड़ा ना पहन के निकले, ना दुकान से सामान वामान ले आए तो घर में खाने पीने के लिए हम लोग को फिर दिक्कत हो जाएगी। ठंड में कहाँ निकलते हैं जल्दी, हम लोग तो ऐसे ही रह जाते हैं दिन दिन भर। और हम लोग।
यह हाल अकेले इनका नहीं है, बल्कि पूरे प्रयागराज का यही हाल है। लोग इसी तरह से ठंड में ठिठुर रहे हैं और प्रयागराज में अब तक ठंड की वजह से 5 से 6 लोगों की मौत भी हो चुकी है। हालांकि प्रशासन ने इन मौतों की पुष्टि नहीं की है, लेकिन डीएम भानुचंद गोस्वामी का कहना है कि हम इसका खंडन भी नहीं कर रहे हैं, चूंकि हमने पोस्टमार्टम नहीं कराया है, इसलिए हम इसका खंडन भी नहीं कर रहे हैं और इसकी पुष्टि भी नहीं कर रहे हैं। तो साफ तौर पर कहा जा सकता है कि देश के दूसरे हिस्सों की तरह प्रयागराज भी ठिठुर रहा है और जो सरकारी इंतजाम है वो सिर्फ ऊंट के मुंह में जीरा साबित हो रहे हैं।
बिल्कुल मोइन, और एक हैट्स ऑफ आप दोनों को भी, नितिन और मोइन, क्योंकि इतनी ठंड में इतनी देर तक बोल पाना, माइक पकड़ करके हाथ में रखना, ठंड काफी ज्यादा है। हम बाकी लोगों को देख रहे थे कि कितनी ज्यादा मुश्किल हो रही है उन्हें जवाब तक देने में। बहुत बहुत शुक्रिया नितिन आपका और मोइन आपका भी इस जानकारी के लिए। चलिए आगे बढ़ेंगे। ग्रेटर नोएडा में कोहरे ने एक ही परिवार के छह लोगों की जान ले ली है और पांच लोग गंभीर रूप से जख्मी भी हो गए। यहां पर दनकौर थाना क्षेत्र के खैली नहर के पास तेज रफ्तार कार बेकाबू होकर के नहर में जा गिरी और हादसे में एक ही परिवार ने एक साथ अपनी जान गंवा दी। छह लोगों की मौत हो गई, पांच लोग घायल हो गए।
हादसे के वक्त कार में 11 लोग सवार थे जो संभल से एक कार्यक्रम में शामिल होने दिल्ली जा रहे थे। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि यह हादसा कितना ज्यादा भयानक था। कार पूरी तरह से डैमेज हो चुकी है। वहीं सूचना पाकर मौके पर पहुँचे पुलिसकर्मियों ने नहर में कूद करके 11 लोगों को पानी से बाहर निकाल लिया और अस्पताल में भर्ती कराया, जिसमें से छह लोगों को डॉक्टर्स ने मृत घोषित कर दिया। वहीं पाँच लोग गंभीर रूप से घायल हैं। तो ये तस्वीर आप देखिए, घने कोहरे की वजह से यहाँ पर एक्सीडेंट हुआ। ये हादसे का शिकार हो गए। एक ही परिवार के छह लोगों ने अपनी जान गंवा दी। आप कार की कंडीशन देखिए, कार पूरी तरह से पलट चुकी है और डैमेज हो चुकी है। ऐसे में किसी का भी बच पाना काफी ज्यादा मुश्किल है, लेकिन पुलिसकर्मी फौरन ही नहर में पहुंच करके वहाँ पर 11 लोगों को बाहर निकाला गया, जिनमें से छह लोगों को डॉक्टर्स ने मृत घोषित कर दिया और पाँच लोगों का इलाज अभी भी जारी है।
सबसे पहले खबरें पाने के लिए ABP Ganga को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर लाइक कीजिए। Facebook पेज है www.facebook.com/abpganga। Twitter पर भी फॉलो कीजिए। हमारा ट्विटर हैंडल है twitter.com/abpganga।